आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, we have question is if cos of 43 degree plus cos 29 degree minus cos of 79 degree minus cos of 65 degree equal to sine of n degree, then n can be equal to। हमें यहाँ पे क्या दे रखा है कि एक TRIGONOMETRIC क्वेश्चन दी है। यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ से cos of 43 degree plus cos of 29 degree minus cos of 79 degree minus cos of 65 degree this equal to sine of n degree। तो यहाँ से हम क्या करते हैं कि हम एक पेयर इसका और इसका पेयर बना लेते हैं ये, और एक पेयर में हम इनको रखते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, हमें यहाँ से मिल जाएगा, हो जाएगा कॉस ऑफ हो जाएगा 43 डिग्री माइनस में हो जाएगा यहाँ से आ जाएगा क्या कॉस ऑफ हो जाएगा यहाँ से ये 65 डिग्री हो जाएगा प्लस कॉस ऑफ हो जाएगा यहाँ से 29 डिग्री माइनस में हो जाएगा यहाँ से कॉस ऑफ हो जाएगा क्या 79 डिग्री आ जाएगा, और ये किसकी इस ये हो जाएगा यहाँ से आ जाएगा साइन ऑफ एन डिग्री आ जाएगा। तो इसके बाद हम नेक्स्ट में क्या करते हैं कि हम यहाँ पे क्या cos c minus cos d का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो क्या हो जाएगी, हो जाएगा कॉस ऑफ हो जाएगा c minus cos d this equal to 2 times of sine c plus d by 2 into sine of d minus c by 2। तो जब इस फॉर्मूले को हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा, हो जाएगा 2 टाइम्स ऑफ हो जाएगा sine 43 plus 43 degree plus में क्या हो जाएगा 65 degree divided by 2 into ये हो जाएगा यहाँ से आ जाएगा साइन ऑफ हो जाएगा यहाँ से ये 65 degree minus 43 degree divided by 2 plus हो जाएगा 2 times of sine of 79 degree plus 29 degree divided by 2 into में हो जाएगा यहाँ से आ जाएगा साइन ऑफ हो जाएगा क्या 29 डिग्री माइनस में 79 डिग्री डिवाइडेड बाई हो जाएगा यहाँ से आ जाएगा ये 2 आ जाएगा, सॉरी यहाँ पे क्या होगा ये 79 माइनस 29 होगा क्योंकि डी माइनस सी होगा, तो ये हो जाएगा d minus c this equal to sine of n degree.
साइन ऑफ़ एन डिग्री। तो जब यहाँ से मैं इसको सिंप्लीफाई करूँगा तो यहाँ से जाएगा हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ़ आ जाएगा साइन फोर्टी थ्री, ये हो जाएगा one zero eight by two, यहाँ से फिफ्टी फोर डिग्री आ जाएगा और इंटू में हो जाएगा यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा साइन ऑफ़ सिक्सटी थ्री माइनस में फोर्टी थ्री कितना हो जाएगा twenty two, twenty two by eleven हो जाएगा यहाँ से क्या ट्वेंटी टू बाई टू यहाँ से आ जाएगा ये इलेवन डिग्री आ जाएगा, प्लस में हो जाएगा यहाँ से आ जाएगा टू टाइम्स ऑफ़ हो जाएगा दिस ऑल्सो. इसको सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, ये हो जाएगा, ये भी क्या one zero eight by two है, तो हो जाएगा यहाँ से क्या फिफ्टी फोर डिग्री आ जाएगा इंटू यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन ऑफ़ सेवेंटी नाइन, तो ये हो जाएगा क्या सेवेंटी नाइन, तो इसको सिक्सटी क्या हो फिफ्टी प्लस में टू, तो हो जाएगा नाइन, यहाँ पे क्या fifty by two, it means इसको क्या लिखेंगे यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी फाइव डिग्री आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव डिग्री इक्वल टू हो जाएगा यहाँ से क्या साइन ऑफ़ एन डिग्री। तो जब यहाँ से इसको मैं सिंप्लीफाई करूँगा तो हमसे यहाँ से क्या two sine fifty four degree common हो जाएगा, तो हमें यहाँ पे क्या मिल जाएगा, हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ़ हो जाएगा साइन में फिफ्टी फोर डिग्री, तो जब हमें यहाँ से क्या मिलेगा, हो जाएगा साइन ऑफ़ हो जाएगा eleven degree into cos of हो जाएगा यहाँ से, सॉरी प्लस में रहेगा यहाँ से, प्लस प्लस में हो जाएगा यहाँ से क्या साइन ऑफ़ हो जाएगा twenty five degree equal to आ जाएगा यहाँ से क्या साइन ऑफ़ एन डिग्री आ जाएगा। तब हम यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं कि ये हो जाएगा यहाँ से आ जाएगा साइन ऑफ़ हो जाएगा C plus sine D this equal to two times of sine of C plus D by two into cos of C minus D by two. तो हम यहाँ पे इसको जब अप्लाई करेंगे तो हम यहाँ से क्या जाएगा, ये हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ़ हो जाएगा साइन फिफ्टी फोर डिग्री इंटू यहाँ से हो जाएगा, ये आ जाएगा टू टाइम्स ऑफ़ साइन हो जाएगा twenty five plus eleven divided by two into cos of हो जाएगा यहाँ से क्या cos of twenty five minus eleven divided by two equal to sine of n degree, sine of n degree. तो इसको जब यहाँ से मैं सिंप्लीफाई करूँगा तो ये हो जाएगा यहाँ से जाएगा टू टाइम्स ऑफ़ हो जाएगा sine of fifty four degree into हो जाएगा यहाँ से जाएगा two sine eighteen degree into cos of हो जाएगा यहाँ से क्या सेवन डिग्री हो जाएगा इक्वल टू आ जाएगा यहाँ से क्या साइन ऑफ़ हो जाएगा एन डिग्री।
अब हम यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे कि हमें कुछ फॉर्मूले फॉर्मूले अप्लाई करेंगे इसमें। तो हमें पता है कि साइन 18 डिग्री का वैल्यू क्या होती है, sine of 18 degree equal to हो जाएगा यहाँ से ये root of five minus root of five minus one divided by four होता है। और sine of fifty four degree, sine fifty four degree की वैल्यू क्या होती है, रूट ऑफ होता है five plus one divided by four. जब इसको हम यहाँ सिंप्लीफाई करेंगे तो ये ये हो जाएगा, यहाँ फोर हो जाएगा, टू इंटू टू क्या फोर हो जाएगा, इंटू साइन फिफ्टी फोर की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ से जाएगा रूट ऑफ हो जाएगा five plus one divided by four into sine eighteen degree. Sine eighteen degree की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ से आ जाएगा रूट ऑफ हो जाएगा फाइव माइनस में वन डिवाइडेड बाई फोर और इंटू में क्या हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा कॉस ऑफ हो जाएगा क्या सेवन डिग्री हो जाएगा, this equal to sine of n degree. तो हमें यहाँ से एन से ए फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा। ये क्या लिखा है, ए प्लस में बी लिखा हुआ है into A minus B, this equal to A square minus of B square. जब इसको इसमें हम अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव माइनस वन आ जाएगा डिवाइडेड बाई हो जाएगा four into cos of seven degree equal to sine of n degree. तो जब इसको सॉल्व करें तो यहाँ से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमें फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, यहाँ से ये हो जाएगा, हमें यहाँ पे रिमेनिंग क्या बचेगा, साइन ऑफ हो जाएगा n degree this equal to cos of हो जाएगा यहाँ से क्या सेवन डिग्री हो जाएगा, कॉस ऑफ सेवन डिग्री। तो हम यहाँ से नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे कि कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, इसको हम लिख सकते हैं यहाँ से क्या sine of 90 degree minus theta. तो जब इसको मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगा तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा साइन ऑफ हो जाएगा n degree this equal to sine of 90 degree minus of seven degree. तो हमें यहाँ से एन की वैल्यू क्या मिल जाएगी, एन इक्वल टू आ जाएगा, हो जाएगा 90 डिग्री माइनस में क्या, तो यहाँ से ये हो जाएगा 83 आ जाएगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।